दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों आज हम एक विशेष वीडियो बना रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आपको पता होगा 27 जून 2024 को हमारे देश की सर्वोच्च पद पर जो राष्ट्रपति महोदया हैं, उनका श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी का जो अभिभाषण उन्होंने दिया था, जॉइंट सेशन को उन्होंने जॉइंट दोनों राज्य लोकसभा और राज्यसभा को संबोधित किया था। तो आप सभी लोगों को देश के सर्वोच्च पद पर बैठे हुए हमारी राष्ट्रपति महोदया का ये भाषण सुनना चाहिए, पूरा देखना चाहिए और उनने देश जो भी देश के लिए बताया सभी को, जिस, जिन लोगों ने सुना है, देखा है और वो देखें, भले न देखें, लेकिन बाकी लोग अवश्य देखें, इसे सुनें। लोक लोकसभा के पहले सत्र की जो शुरुआत हुई 27 जून को राष्ट्रपति 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के साथ शुरू हुई। इस दौरान उन्होंने संसद के संयुक्त जॉइंट सेशन को, सत्र को संबोधित करते हुए महिलाओं, किसानों, अर्थव्यवस्था पर जो पिछली सरकार के जो विजन को समझाया और इस दौरान उन्होंने आपातकाल, वैश्विक चुनौतियां, बजट, देश की ग्रोथ और किसानों समेत देश की रक्षा सुरक्षा समेत अन्य मुद्दों पर क्या कुछ कहा, यहाँ पूरा वीडियो आप सुने। राष्ट्रपति मुर्मू ने अपने अभिभाषण में कहा कि मैं 18वीं लोकसभा के सभी नवनिर्वाचित सदस्यों को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देती हूं। आप सभी यहाँ देश के मतदाताओं का विश्वास जीतकर आए हैं। देश सेवा और जन सेवा का यह सौभाग्य बहुत कम लोगों को मिलता है। मुझे पूरा विश्वास है आप राष्ट्र प्रथम की भावना के साथ अपना दायित्व निभाएंगे। 140 करोड़ देशवासियों की आकांक्षाओं की पूर्ति का माध्यम बनेंगे। मैं और श्री ओम बिरला जी को लोकसभा के अध्यक्ष के गौरवपूर्ण भूमिका के निर्वहन के लिए शुभकामनाएं देती हूं। उनके पास सार्वजनिक जीवन का बहुत व्यापक अनुभव है। मुझे विश्वास है कि वे लोकतांत्रिक परंपराओं को अपने कौशल से नई ऊंचाइयों में ऊंचाई देश को देने में सफल होंगे। कश्मीर घाटी में वोटिंग के अनेक दशकों के रिकॉर्ड इस बार टूटे हैं। मैं आज कोटि कोटि देशवासियों की तरफ से भारत के चुनाव आयोग का भी आभार व्यक्त करती हूँ।
राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि ये दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव था। करीब चौंसठ करोड़ मतदाताओं ने उत्साह और उमंग के साथ अपना कर्तव्य निभाया। इस बार भी महिलाओं ने बढ़ चढ़कर मतदान में हिस्सा लिया। इस चुनाव की बहुत सुखद तस्वीर जम्मू कश्मीर से भी सामने आई। कश्मीर घाटी में वोटिंग के अनेक दशकों के रिकॉर्ड टूटे हैं। बीते चार दशकों में कश्मीर में हमने बंद और हड़ताल के बीच कम मतदान का जो दौर देखा था, भारत के जो दुश्मन देश इसको वैश्विक मंचों पर जम्मू कश्मीर की जो राय के रूप में दुष्प्रचारित करते रहे दुश्मन लोग, लेकिन इस बार कश्मीर घाटी ने देश और दुनिया में ऐसी हर ताकत को करारा जवाब दिया। राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि पहली बार इस लोकसभा चुनाव में घर पर जाकर भी मतदान कराया गया। मैं लोकसभा चुनाव से जुड़े हर कर्मचारी की सराहना करती हूँ, उनका अभिनंदन करती हूँ। राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि सरकार ने 10 वर्षों से सेवा और सुशासन का जो मिशन चलाया 2024 के लोकसभा चुनाव की जो चर्चा आज पूरी दुनिया में हो रही है, दुनिया देख रही है कि भारत के लोगों ने लगातार तीसरी बार स्थिर और स्पष्ट बहुमत की सरकार बनाई है। छह दशक के बाद ऐसा हुआ और ऐसे समय में जब भारत के लोगों की आकांक्षा का सर्वोच्च स्तर पर है तो लोगों ने मेरी सरकार पर लगातार तीसरी बार भरोसा जताया। राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि भारत के लोगों का ये पूर्ण विश्वास है कि उनकी आकांक्षाएँ सिर्फ आ, मेरी सरकार ही पूरा कर सकती है, इसलिए 2024 का ये चुनाव नीति, नियत, निष्ठा और निर्णयों पर विश्वास का चुनाव रहा है। मजबूत और निर्णायक सरकार में विश्वास, सुशासन, <clears throat> स्थिरता और निरंतरता में विश्वास, ईमानदारी और कड़ी मेहनत में विश्वास, सुरक्षा और समृद्धि में विश्वास, सरकार की गारंटी और डिलीवरी पर विश्वास, विकसित भारत के संकल्प में विश्वास। आ, आ, मेरी सरकार ने 10 वर्षों से सेवा और सुशासन का जो मिशन चलाया है, ये उस पर मुहर है। ये जनादेश की भारत को विकसित बनाने का काम बिना रुके चलता रहे और भारत अपने लक्ष्यों की प्राप्ति करे। राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि आगामी बजट में बड़े आर्थिक और सामाजिक निर्णय भी देखने को मिलेंगे। अठारहवीं लोकसभा कई मायनों में एक ऐतिहासिक लोकसभा है और ये अमृत काल के शुरुआती वर्षों में गठित हुई है। ये लोकसभा देश के संविधान को अपनाने के पचहत्तरवें वर्ष की जो साक्षी भी बनेगी और मुझे विश्वास है कि इस लोकसभा में जन कल्याण के फैसलों का नवीन अध्याय लिखा जाएगा।
राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि आगामी सत्र में मेरी सरकार अपने इस कार्यकाल का बजट, पहला बजट पेश करने जा रही है। ये बजट सरकार की दूरगामी नीतियों और फ्यूचरिस्टिक विजन का एक प्रभावी दस्तावेज होगा वेज होगा। इस बजट में बड़े आर्थिक और सामाजिक निर्णयों के साथ ही अनेक ऐतिहासिक कदम भी देखने को मिलेंगे। भारत के तेज विकास की जन आकांक्षा को पूरा करने के लिए रिफॉर्म्स की जो गति अब तेज की जाएगी और मेरी सरकार का मत यह है कि दुनिया भर से निवेशकों को आकर्षित करने के लिए राज्यों में स्वस्थ स्पर्धा हो। यही कंपटीशन को कोऑपरेटिव फेडरिज्म फेडरलिज्म की जो सच्ची स्पिरिट है, राज्य के विकास से देश का विकास इसी भावना के साथ हम आगे बढ़ेंगे। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, बीते दस सालों में देश की अर्थव्यवस्था में तेज़ी से विकास किया गया है। रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म के संकल्प ने आज भारत को दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था बना दिया है। दस साल में भारत ग्यारहवें नंबर की अर्थव्यवस्था से ऊपर उठकर पाँचवें नंबर पर पहुँचा है। 2021 से लेकर 2024 के बीच भारत ने औसतन 8 प्रतिशत की रफ्तार से विकास किया है और ये ग्रोथ सामान्य समय में नहीं हुई है। बीते वर्षों में हमने सौ साल की जो सबसे बड़ी आपदा देखी है, वैश्विक महामारी के कालखंड और विश्व के अलग अलग कोनों में चल रहे संघर्षों के बावजूद भारत ने ये विकास दर हासिल की है। ये बीते दस साल के रिफॉर्म्स और <coughs> राष्ट्रीय हित के लिए बड़े फैसलों के कारण संभव हुआ है। आज भारत अकेले ही दुनिया की ग्रोथ में पंद्रह प्रतिशत का योगदान दे रहा है। अब मेरी राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि अब मेरी सरकार भारत को विश्व की तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनाने में जुटी हुई है। इस लक्ष्य की प्राप्ति विकसित भारत की नींव को भी मज़बूत करने का काम करेगी। सरकार के फोकस में मैन्युफैक्चरिंग सर्विस और एग्रीकल्चर सेक्टर। आ, मेरी ये, जो राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार अर्थव्यवस्था के तीनों स्तंभों मैन्युफैक्चरिंग सर्विस और एग्रीकल्चर को बराबर महत्व दे रही है। पीएलआई स्कीम और ईज ऑफ़ डूइंग बिज़नेस से बड़े पैमाने पर निवेश और रोज़गार के अवसर बढ़ रहे हैं। पारंपरिक सेक्टर से के साथ साथ सनराइज सेक्टर को भी मिशन मोड पर बढ़ावा दिया जा रहा है। चाहे सेमीकंडक्टर हो या सोलर हो, चाहे इलेक्ट्रिक व्हीकल या इलेक्ट्रॉनिक गुड्स हो, चाहे ग्रीन हाइड्रोजन हो, चाहे बैटरीज हो, चाहे एयरक्राफ्ट कैरियर हो या फाइटर जेट्स हो, भारत इन सब सेक्टर में अपना विस्तार कर रहा है। लॉजिस्टिक कॉस्ट को कम करने के लिए भी देश की जो राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि मेरी सरकार लगातार प्रयास कर रही है। सरकार सर्विस सेक्टर को भी मजबूत करने में जुटी है। आज IT से लेकर टूरिज्म तक, हेल्थ से लेकर वेलनेस तक सेक्टर में भारत लीडर बन रहा है और इससे बड़ी संख्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर बन रहे हैं। राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि खरीफ फसलों में के लिए एमएसपी में भी रिकॉर्ड वृद्धि की है। पिछले दस वर्षों में राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार द्वारा ग्रामीण अर्थव्यवस्था के हर पहलू पर बहुत जोर दिया है और गाँव में कृषि आधारित उद्योगों, डेयरी और फिशरीज आधारित उद्योगों का विस्तार किया जा रहा है। इससे भी सरकार सहकारिता को प्राथमिकता दी गई है। सरकार किसान उत्पाद संघ एफपीओ और पीएसीएस पैक्स जैसे सहकारी संगठनों का एक बड़ा नेटवर्क बना रही है। छोटे किसानों की बड़ी समस्या भंडारण से जुड़ी होती है, इसलिए राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार ने सहकारिता क्षेत्र में दुनिया की सबसे बड़ी भंडारण योजना पर काम शुरू किया है। किसान अपने छोटे खर्चे कर सकें, इसके लिए पीएम किसान सम्मान निधि के तहत उन्हें तीन लाख बीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा राशि दी जा चुकी है। मेरी राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार के नए कार्यकाल के शुरुआती दिनों में ही किसानों को बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की राशि ट्रांसफर की जा चुकी है। सरकार ने खरीफ फसलों के लिए एमएसपी में रिकॉर्ड वृद्धि की है। दुनिया की डिमांड पूरा कर रहे हमारे किसान आज का भारत अपनी वर्तमान जरूरतों को ध्यान में रखते हुए अपनी कृषि व्यवस्था में बदलाव कर रहा है। हम ज्यादा से ज्यादा आत्मनिर्भर हों और ज्यादा से ज्यादा निर्यात से किसानों की आमदनी बढ़े, इस सोच के साथ नीतियां बनाई गई हैं, निर्णय किए गए हैं। जैसे सरकार दलहन और तिलहन में दूसरे देशों में निर्भरता कम करने के लिए देश के किसानों को हर संभव मदद दे रही है। ग्लोबल मार्केट में किस तरह के फूड प्रोडक्ट की मांग डिमांड ज्यादा है, उसके आधार पर नई रणनीति बनाई जा रही है। आजकल ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक जो उत्पादों को लेकर दुनिया में डिमांड तेजी से बढ़ रही है। भारत के किसानों के पास इस डिमांड को पूरा करने की भरपूर क्षमता है, इसलिए सरकार प्राकृतिक खेती और इससे जुड़े उत्पादों की सप्लाई चेन को सशक्त कर रही है। ऐसे प्रयासों से किसानों को खेती पर होने वाला खर्च भी कम होगा और उनकी आय भी बढ़ेगी। योग के प्रति दुनिया का नजरिया बदल रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि आज का भारत दुनिया की चुनौतियां बढ़ाने के लिए नहीं, बल्कि दे दुनिया को समाधान देने के लिए जाना जाता है। विश्व बंधु के तौर पर भारत ने अनेक वैश्विक समस्याओं के समाधान को लेकर पहल की है। जलवायु परिवर्तन से लेकर खाद्य सुरक्षा तक, पोषण से लेकर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर तक हम अनेक समाधान दे रहे हैं। हमारे मोटे अनाज ही श्री अन्न की पहुँच सुपर फ़ूड के तौर पर दुनिया के कोने कोने में हो, इसके लिए भी अभियान चल रहा है। भारत की पहल पर पूरी दुनिया ने वर्ष 2023 में इंटरनेशनल मिलेट्स ईयर मनाया था। आपने देखा है, हाल ही में पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी मनाया है। भारत की इस महान परंपरा की जो प्रतिष्ठा है, विश्व में लगातार बढ़ रही है योग और आयुष को बढ़ावा देकर भारत एक स्वस्थ विश्व के निर्माण में मदद कर रहा है। और राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा, मेरी सरकार ने रिन्यूएबल जो एनर्जी की क्षमता भी कई गुना बढ़ाई है। हम जलवायु से जुड़े लक्ष्यों को <coughs> निर्धारित समय से पहले प्राप्त करके दिखा रहे हैं और नेट ज़ीरो के लिए आज भारत के प्रयास कई दूसरे देशों को प्रेरित कर रहे हैं। इंटरनेशनल जो सोलर अलायंस जैसी पहल पर आज रिकॉर्ड संख्या में दुनिया के देश हमारे साथ जुड़े हैं। दस वर्षों में 2009 से 209 से 605 तक जो एयरलाइन रूट की जो संख्या पहुँच गई है। आने वाला समय ग्रीन ईरा यानी हरित युग का होगा। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार इसके लिए हर ज़रूरी कदम उठा रही है। हम हरित उद्योगों में निवेश बढ़ा रहे हैं, जिससे ग्रीन जॉब्स भी बढ़ रहे, बढ़े हैं। ग्रीन एनर्जी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी, हर मोर्चे पर हम बड़े लक्ष्यों के साथ काम कर रहे हैं। और राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, मेरी सरकार अपने शहरों को दुनिया के बेहतरीन लिविंग स्पेस बनाने के लिए भी प्रतिबद्ध है। प्रदूषण से मुक्त, साफ़ सुथरे और सुविधायुक्त शहरों में रहना भारत के नागरिकों का, प्रत्येक नागरिक का हक है, जिससे विशेष रूप से छोटे शहरों और कस्बों में बीते दस वर्षों में अभूतपूर्व निवेश किया गया है। भारत में आज दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा डोमेस्टिक एविएशन मार्केट है। अप्रैल 2014 में भारत में सिर्फ़ 209 एयरलाइंस रूट थे। अप्रैल 2024 में इनकी संख्या 605 हो गई है। हवाई यात्रा में हो रहे इस विस्तार का सीधा लाभ टीयर टू, टीयर थ्री शहरों को हो रहा है और 10 वर्षों में देश के 21 शहरों तक मेट्रो सुविधा पहुँच पहुँच गई है। वंदे मेट्रो जैसी कई योजनाओं पर काम चल रहा है। भारत का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट दुनिया में बेहतरीन हो, इस लक्ष्य के साथ राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि मेरी सरकार काम कर रही है। पीएम ग्रामीण सड़क योजना के तहत गाँव में तीन लाख अस्सी हजार किलोमीटर से ज्यादा सड़कें बनाई गई हैं और राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार उन आधुनिक मानदंडों पर काम कर रही है जिससे भारत विकसित देशों के सामने बराबरी से खड़ा हो सके। इंफ्रास्ट्रक्चर का जो विकास इस दिशा में बदलते भारत की नई तस्वीर के रूप में उभरा है। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार ने 10 वर्षों में पीएम ग्रामीण सड़क योजना के तहत गाँव में तीन लाख अस्सी हजार किलोमीटर से ज्यादा सड़क बनाई है। आज भारत में नेशनल हाईवेज और एक्सप्रेसवेज का जो जाल बिछ रहा है, नेशनल हाईवे बनाने की गति में भी दोगुने से अधिक की वृद्धि हुई है। अहमदाबाद मुंबई के बीच हाई जो स्पीड रेल जो इकोसिस्टम का निर्माण कार्य भी तेजी से आगे बढ़ रहा है। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार ने उत्तर, दक्षिण और पूर्वी भारत में बुलेट ट्रेन कॉरिडोर के लिए जो फैसिलिटीज स्टडीज शुरू करने का फैसला किया है। पहली बार देश में अंतर देशी जो जलमार्गों के विकास पर इतने व्यापक रूप से काम शुरू हुआ है। राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा, इसका बड़ा लाभ नॉर्थ ईस्ट को होगा और मैं राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार ने नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए 10 वर्षों में आवंटन में चार गुना से अधिक वृद्धि की है। सरकार इस क्षेत्र को एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत स्ट्रेटेजिक जो गेटवे बनाने के लिए काम कर रही है। नॉर्थ ईस्ट में हर तरह की कनेक्टिविटी को बढ़ाया जा रहा है। शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यटन, रोजगार, हर क्षेत्र में विकास कार्यों को आगे बढ़ाया जा रहा है। असम में सत्ताईस हजार करोड़ रुपए से सेमीकंडक्टर प्लांट बनाया जा रहा है, यानी north east made in India chips का भी सेंटर होने वाला है। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार नॉर्थ ईस्ट में स्थायी शांति के लिए निरंतर काम कर रही है। पिछले दस वर्षों में अनेक पुराने विवादों को हल किया गया है, अनेक अहम समझौते हुए हैं। नॉर्थ ईस्ट में अशांत क्षेत्रों में तेज विकास करके चरणबद्ध तरीके से जो ए अफसा अस्फा जो है, A F S P A हटाने का जो काम भी जारी है। देश के हर क्षेत्र में विकास के नए आयाम भारत के भविष्य का उद्घोष कर रहे हैं। लखपति दीदी बनाने का एक व्यापक अभियान भी चलाया गया है। वुमन लेड डेवलपमेंट के लिए समर्पित राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार ने महिला सशक्तिकरण के लिए एक नए युग की शुरुआत की है। देश की नारी शक्ति लंबे समय तक लोकसभा और विधानसभा में अधिक भागीदारी की मांग कर रही है।
आज उनके पास नारी शक्ति बंधन अधिनियम की अधिनियम की ताकत है। सरकार की योजनाओं की बजट वजह से ही पिछले एक दशक में महिलाओं का आर्थिक सामर्थ्य बढ़ा है। आप जानते हैं कि बीते दस वर्षों में बने चार करोड़ पीएम आवास में ज़्यादातर महिलाओं के नाम ही आवंटित हुए हैं। अब तीसरे कार्यकाल की जो शुरुआत में ही सरकार ने तीन करोड़ नए घर बनाने को स्वीकृति दे दी है। इसमें भी अधिकतर घर महिलाओं के नाम पर भी आव, ही आवंटित किए होंगे। बीते दस वर्षों में दस करोड़ महिलाएँ सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी हैं। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने तीन करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाने का एक व्यापक अभियान चलाया है। इसके लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप को जो है आर्थिक मदद भी बढ़ाई जा रही है। सरकार का प्रयास है कि महिलाओं का कौशल बढ़े, कमाई के साधन बढ़े और उनका सम्मान बढ़े। नमो द्रोण दीदी योजना इस लक्ष्य की पूर्ति में सहायक बन रही है। इस योजना के तहत हज़ारों सेल्फ हेल्प जो ग्रुप्स की महिलाओं को ड्रोन दिए जा रहे हैं, ड्रोन पायलट बनने की जो ट्रेनिंग भी दी जा रही है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने हाल में एक कृषि सखी कार्यक्रम भी शुरू किया। इसके तहत अभी तक सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की तीस हज़ार महिलाओं को कृषि सखी के रूप में प्रमाण पत्र दिए गए हैं। कृषि सखियों को आधुनिक खेती की तकलीफ़ में तकनीक में प्रशिक्षित किया जा रहा है ताकि वे कृषि को और आधुनिक बनाने में किसानों की मदद कर सके। सरकार की योजनाओं से महिलाओं को लाभ हुआ है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार का ये भी प्रयास है कि महिलाएँ अधिक से अधिक बचत कर सकें। बैंक खातों में जमा राशि पर बेटियों को ज़्यादा ब्याज देने वाली सुकन्या समृद्धि योजना की लोकप्रियता से हम परिचित हैं। मुफ़्त राशन और सस्ते गैस सिलेंडर की जो योजना से महिलाओं को बहुत लाभ हो रहा है। अब मेरी राष्ट्रपति महोदया ने कहा, अब मेरी सरकार बिजली का बिल ज़ीरो करने और बिजली बेचकर कमाई करने की जो योजना भी लाई है। पीएम सूर्य घर मुफ़्त बिजली योजना के तहत घर की छत पर सोलर पैनल लगाए जा रहे हैं। इसके लिए राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार प्रति परिवार अठहत्तर हज़ार रुपये तक की मदद कर रही है। इतने कम समय में एक करोड़ से ज़्यादा परिवार इस योजना से मैं जो है रजिस्टर करा चुके हैं। और जिन घरों में सोलर पैनल लग चुके हैं, अब यहाँ बिजली का बिल ज़ीरो हो गया है। अति पिछड़े वर्ग की जो जनजाति समूह के लिए लाई गई विशेष योजना, विकसित भारत का निर्माण तभी संभव है जब देश के गरीब युवा, नारी शक्ति और किसान सशक्त होंगे।
जो इसलिए राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार की योजनाओं में सर्वोच्च प्राथमिकता इन्हीं चार स्तंभों को दी जा रही है। हमारी कोशिश इन तक हर सरकारी योजना का लाभ पहुँचाने की है और यही सैचुरेशन की अप्रोच है। जब सरकार इस इच्छा शक्ति के साथ काम करे कि अब जो है सरकारी योजनाओं से एक भी व्यक्ति नहीं छूटे तो इसका लाभ सभी को होता है। सरकार की योजना एवं सैचुरेशन अप्रोच के कारण ही 10 वर्षों में 25 करोड़ भारतीय गरीब, गरीबी से बाहर निकले हैं। इससे अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग, हर समाज, हर क्षेत्र के परिवार हैं। इसमें 10 वर्षों में लास्ट माइल डिलीवरी पर फोकस ने इन वर्गों का जीवन बदल दिया। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, विशेषकर आदिवासी समाज में यह बदलाव और भी स्पष्ट नजर आ रहा है। चौबीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की जो पीएम जनमन जैसी योजना आज अति पिछड़े जो जनजाति समूह के लिए उत्थान का जो माध्यम बन रही है, सरकार पीएम सूरज पोर्टल के माध्यम से वंचित वर्गों तक आजीविका के अवसरों को पहुँचाने के लिए सुलभ ऋण भी उपलब्ध करा रही है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार दिव्यांग भाइयों बहनों के लिए किफायती और स्वदेशी सहायक उपकरण विकसित कर रही है। देश भर में प्रधानमंत्री दिव्याशा केंद्रों का भी <coughs> विस्तार किया जा रहा है। वंचितों की सेवा का ये संकल्प ही सच्चा सामाजिक न्याय है। डिजिटल इंडिया को भी बढ़ाने का काम हो रहा है। देश की श्रम शक्ति के सम्मान के लिए श्रमिक बंधुओं का कल्याण और सशक्तिकरण राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार की प्राथमिकता है। और राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार श्रमिकों के लिए सामाजिक सुरक्षा योजनाओं को एक एकीकृत कर रही है। डिजिटल इंडिया तथा डाकघरों के नेटवर्क का उपयोग करके दुर्घटना और जीवन बीमा के कवरेज को बढ़ाने का काम हो रहा है। पीएम स्वनिधि का विस्तार किया जाएगा और ग्रामीण और सेमी अर्बन क्षेत्रों के रेहड़ी पट्टी वाले भाई बहनों को भी इसके दायरे में लाया जाएगा। 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने के लिए शुरू की गई योजना। बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का मानना था कि किसी भी समाज की प्रगति समाज के निचले तबकों की प्रगति पर निर्भर करती है। पिछले 10 वर्षों में राष्ट्र की उपलब्धियों और विकास का आधार गरीब का सशक्तिकरण रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने पहली बार गरीब को ये एहसास करवाया है कि सरकार उसकी सेवा में है और कोरोना के कठिन समय में सरकार ने 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने के लिए पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना शुरू की। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, इस योजना का लाभ उन परिवारों को भी मिल रहा है जो गरीबी से बाहर निकले हैं, ताकि उनके कदम वापस पीछे न जाएँ। स्वच्छ भारत अभियान ने भी गरीब के जीवन की गरिमा से लेकर उसके स्वास्थ्य को राष्ट्रीय महत्व का विषय बनाया है। पहली बार देश में करोड़ों गरीबों के लिए शौचालय बनाए गए हैं। ये प्रयास हमें आश्वस्त करते हैं कि देश आज महात्मा गांधी के आदर्शों का सबसे सच्चे अर्थ, अर्थों में जो अनुसरण कर रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार 55 करोड़ लाभार्थियों को आयुष्मान भारत योजना के तहत मुफ़्त सेवाएँ भी उपलब्ध करवा रही है। देश में पच्चीस हज़ार जन औषधि केंद्रों को खोलने का काम भी तेज़ी से चल रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, इस क्षेत्र में सरकार एक और निर्णय लेने जा रही है। अब आयुष्मान भारत योजना के तहत मुफ़्त इलाज का लाभ सत्तर वर्ष से अधिक उम्र के सभी बुज़ुर्गों को दिया जाएगा। बीते दस सालों में जितने रिफॉर्म हुए, उसका फ़ायदा मिल रहा है। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, अक्सर विरोध परक मानसिकता और संकीर्ण स्वार्थ के कारण लोकतंत्र की मूल भावना का बहुत अहित हुआ है। इसका प्रभाव संसदीय प्रणाली पर भी पड़ता है। देश की विकास यात्रा में भी पड़ता है। देश में कई दशकों तक अस्थिर सरकारों के दौर में कई सरकारें चाहते हुए भी रिफॉर्म कर पाई और नहीं आवश्यक निर्णय ले पाई। भारत की जनता ने निर्णायक बनकर इस स्थिति को बदला और बीते दस वर्षों में राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि अनेक रिफॉर्म हुए जिसका बहुत लाभ देश को आज मिल रहा है। जब ये रिफॉर्म किए जा रहे थे तब भी मैं इनका विरोध तब भी इनका विरोध किया गया था। नकारात्मक फैलाता जो फैलाने वाले फैलाने की जो कोशिश की गई, लेकिन ये सारे रिफॉर्म समय की कसौटी पर खरे साबित हुए। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, दस साल पहले भारत के बैंकिंग सेक्टर को डूबने से बचाने के लिए सरकार ने बैंकिंग रिफॉर्म किए हैं, आईबीसी जैसे कानून बनाए हैं। आज इन्हीं रिफॉर्म्स ने भारत के बैंकिंग सेक्टर को दुनिया के सबसे मज़बूत बैंकिंग सेक्टर में से एक बना दिया है। हमारे बैंक आज मज़बूत और लाभदायक हैं और सार्वजनिक क्षेत्र के <coughs> बैंकों का जो लाभ है 2023-24 में 1.4 लाख करोड़ रुपए को पार कर गया है, जो पिछले वर्ष की तुलना में 35 प्रतिशत अधिक है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, हमारे बैंकों की मजबूती उन्हें ऋण आधार का विस्तार करने और राष्ट्र के आर्थिक विकास में योगदान करने के लिए सक्षम बनाती है। सरकारी बैंकों का जो एनपीए भी लगातार कम हो रहा है। आज एसबीआई रिकॉर्ड मुनाफे में है। आज एलआईसी पहले से कहीं अधिक मज़बूत है। <coughs> आज एचएएल भी देश की डिफेंस इंडस्ट्री को ताकत दे रहा है। आज जीएसटी भारत की इकोनॉमी को फॉर्मलाइज करने का, व्यापार कारोबार को आसान बनाने का माध्यम बना है। राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा, अप्रैल महीने में पहली बार जीएसटी कलेक्शन ने दो लाख करोड़ रुपए का स्तर पार किया है। इससे राज्यों की आर्थिक ताकत भी बढ़ी है। डिजिटल इंडिया और डिजिटल पेमेंट के प्रति भी आज पूरे, पूरा विश्व आकर्षित हो रहा है। एक दशक में 18 गुना बढ़ा है डिफेंस एक्सपोर्ट। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, एक सशक्त भारत के लिए जो हमारे सैन्य बलों में आधुनिकता ज़रूरी है, युद्ध की स्थिति में हम सर्वश्रेष्ठ रहे हैं, इसके लिए सेनाओं में रिफॉर्म्स की जो प्रक्रिया निरंतर जारी रहनी चाहिए। इसी सोच के साथ राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने बीते 10 वर्षों में डिफेंस सेक्टर में अनेक रिफॉर्म किए हैं। सीडीएस जैसे रिफॉर्म्स ने हमारी सेनाओं को नई मजबूती दी है। और राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने डिफेंस सेक्टर को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के रिफॉर्म से डिफेंस सेक्टर को लाभ हुआ है। 40 से अधिक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री को सात निगमों में निगमों में संगठित करने से इसकी क्षमता और दक्षता दोनों बढ़ी है। ऐसे ही रिफॉर्म के कारण भारत आज एक लाख करोड़ रुपए से अधिक की डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। पिछले एक दशक में हमारा जो डिफेंस एक्सपोर्ट 18 गुना अधिक होकर इक्कीस हजार करोड़ रुपए तक पहुँच चुका है। फिलीपींस के साथ ब्रह्मोस मिसाइल का रक्षा सौदा डिफेंस एक्सपोर्ट के क्षेत्र में भारत की पहचान मज़बूत कर रहा है। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, सरकार ने युवाओं और उनके स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के, बढ़ावा देकर आत्मनिर्भर डिफेंस सेक्टर को मज़बूत नींव तैयार की है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु में दो डिफेंस कॉरिडोर भी विकसित कर रही है। हम सभी के लिए खुशी की बात है कि पिछले वर्ष हमारी जो सैन्य जरूरतों की लगभग सत्तर प्रतिशत खरीद भारतीय उद्योगों से की गई। हमारे सेनाओं ने 500 से अधिक सैन्य साजो सामान को विदेशों से नहीं मंगाना तय किया। ये सभी हथियार और उपकरण अब सिर्फ़ भारतीय कंपनियों से ही खरीदे जा रहे हैं। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने सैनिकों के हितों को भी हमेशा प्राथमिकता दी है, तभी चार दशक के बाद वन रैंक वन पेंशन को लागू किया गया। इसके तहत अब एक लाख बीस हज़ार करोड़ रुपए दिए जा चुके हैं। शहीद सैनिकों के सम्मान के लिए सरकार ने कर्तव्य पथ के एक छोर पर नेशनल वॉर मेमोरियल की जो स्थापना की है, ये प्रयास केवल वीर जवानों के प्रति कृतज्ञ राष्ट्र का को नमन ही नहीं है, बल्कि राष्ट्र प्रथम की अनवरत प्रेरणा का स्रोत भी है। देश में शिक्षा के क्षेत्र अभूतपूर्व काम हुआ है इस क्षेत्र में। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार देश के हर युवा को बड़े सपने देखने और उन्हें साकार करने के लिए जरूरी माहौल बनाने में जुटी है। बीते दस वर्षों में ऐसे हर अवरोध को हटाया गया है जिसके कारण युवाओं को परेशानी थी। पहले अपने ही प्रमाण पत्र को अटेस्ट कराने के लिए युवाओं को भटकना पड़ता था, अब युवा सेल्फ अटेस्ट करके काम करते हैं। केंद्र सरकार की ग्रुप सी, ग्रुप डी भर्तियों से इंटरव्यू को खत्म किया गया है। पहले जो विद्यार्थी सिर्फ भारतीय भाषाओं में पढ़ाई करते थे उनके साथ अन्याय की स्थिति थी। अब राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करके इस अन्याय को दूर करने के लिए कदम उठाए हैं। युवाओं को अब भारतीय भाषाओं में इंजीनियरिंग की पढ़ाई का विकल्प भी मिला है। विगत दस वर्षों में देश में सात नए आईआईटी, सोलह आईआईटी, सात आईआईएम, पंद्रह नए एम्स, तीन सौ पंद्रह मेडिकल कॉलेज और तीन सौ नब्बे विश्वविद्यालय स्थापित किए गए हैं। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार इन संस्थानों को और मजबूत बनाकर आवश्यकता के अनुसार इनकी संख्या को बढ़ाएगी। सरकार एक डिजिटल विश्वविद्यालय बनाने की दिशा में काम कर रही है। Atal tinkering labs, startup India और स्टैंड अप इंडिया जैसे अभियान हमारे युवाओं का सामर्थ्य बढ़ा रहे हैं। इन्हीं प्रयासों ने आज भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन चुका है। सरकार पेपर लीक का जो निष्पक्ष जांच के लिए प्रतिबद्ध है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, सरकार का ये निरंतर प्रयास है कि देश के युवाओं को अपनी प्रतिभा दिखाने का उचित अवसर मिले। सरकारी भर्ती हो या फिर परीक्षाएं, किसी भी कारण से इनमें रुकावट आए ये उचित नहीं है। इसमें सुचिता और पारदर्शिता बहुत जरूरी है। हाल ही में कुछ परीक्षाओं में पेपर लीक की जो घटनाओं की निष्पक्ष जांच और दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार प्रतिबद्ध है। इससे पहले भी हमने देखा है कि कई राज्यों में पेपर लीक की घटनाएं होती रही हैं। इस पर जो दलीय राजनीति से ऊपर उठकर देशव्यापी ठोस उपाय करने की जरूरत है। और संसद ने भी परीक्षा में होने वाली गड़बड़ियों के विरुद्ध एक सख्त कानून बनाया है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार परीक्षाओं से जुड़ी संस्थाओं, उनके कामकाज के तरीके, परीक्षा प्रक्रिया सभी में बड़े सुधार करने की दिशा में काम कर रही है। ओलंपिक्स में देश का प्रतिनिधित्व करने वाले हर खिलाड़ी पर हमें गर्व है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने युवाओं की राष्ट्र निर्माण में भागीदारी और बढ़ाने के लिए आ, मेरा युवा भारत, माई भारत अभियान की शुरू की है। इसमें अब डेढ़ करोड़ से अधिक युवाओं का पंजीकरण हो चुका है।
इस पहल से युवाओं में नेतृत्व कौशल और सेवा भावना का बीजारोपण होगा। आज हमारे युवाओं को खेलों में आगे बढ़ने के नए अवसर मिल रहे हैं। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, मेरी सरकार के प्रभावी प्रयासों का परिणाम है कि भारत के युवा खिलाड़ी वैश्विक मंचों पर रिकॉर्ड संख्या में मेडल जीत रहे हैं। कुछ ही दिनों बाद पेरिस ओलंपिक्स में भी ओलंपिक भी शुरू होने जा रहे हैं और ओलंपिक्स में भारत का जो प्रतिनिधित्व करने वाले हर खिलाड़ी पर हमें गर्व है। मैं उन्हें अपने अपनी शुभकामनाएँ देती हूँ। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, आगे कहा, इन उपलब्धियों को और आगे ले जाने के लिए भारतीय ओलंपिक संघ 2036 ओलंपिक खेलों की जो मेजबानी की तैयारी भी कर रहा है। नए कानून से न्याय प्रक्रिया में तेजी आएगी। जुलाई की पहली तारीख से देश में भारतीय न्याय संहिता भी लागू हो जाएगी। अंग्रेजी राज्य में गुलामों को जो दंड देने की मानसिकता थी, दुर्भाग्य से आज़ादी के अनेक दशकों तक गुलामी के दौर की यही दंड व्यवस्था चलती रही है। इसे बदलने की चर्चा अनेक दशकों से की जा रही थी, लेकिन ये साहस भी राष्ट्रपति महोदया ने कहा कि मेरी सरकार ने ही करके दिखाया है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, अब दंड की जगह न्याय को प्राथमिकता दी जाएगी, जो हमारे संविधान को भी की भी भावना है। अब इन नए कानूनों से न्याय प्रक्रिया में तेजी आएगी। आज जब देश अलग अलग क्षेत्रों में गुलामी की मानसिकता से मुक्ति पा रहा है, तब ये उस दिशा में बहुत बड़ा कदम है और ये हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को सच्ची श्रद्धांजलि भी है। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार ने सीए कानून के तहत शरणार्थियों को भी नागरिकता देना शुरू कर दिया है। इससे बंटवारे से भी पीड़ित अनेक परिवारों के लिए सम्मान का जीवन जीना तय हुआ है। जिन परिवारों को सीए के तहत नागरिकता मिली है, मैं उनकी बेहतर भविष्य की कामना करती हूँ। राष्ट्रपति महोदया ने आगे, नालंदा यूनिवर्सिटी सिर्फ यूनिवर्सिटी नहीं है, उन्होंने कहा, राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार भविष्य निर्माण के प्रयासों के साथ ही भारतीय संस्कृति के वैभव और विरासत को फिर से स्थापित कर रही है। हाल में नालंदा यूनिवर्सिटी के भविष्य भव्य कैंपस के रूप में इस इसमें एक नया अध्याय जुड़ा है। नालंदा सिर्फ एक यूनिवर्सिटी मात्र नहीं है, बल्कि ये वो वैश्विक ज्ञान केंद्र के रूप में भारत के गौरवशाली अतीत का प्रमाण थी। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मुझे विश्वास है कि नई नालंदा यूनिवर्सिटी भारत को ग्लोबल नॉलेज हब बनाने में सहायक सिद्ध होगी। राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा, मेरी सरकार का ये प्रयास है कि भावी पीढ़ियों को हजारों वर्षों की हमारी जो विरासत प्रेरणा देती है, इसलिए पूरे देश में तीर्थ स्थलों को आस्था और अध्यात्म केंद्र को सजाया संवारा जा रहा है।
विकास के साथ ही विरासत भी उतना ही गर्व पर भी उतना गर्व है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, मेरी सरकार विकास के साथ विरासत पर भी उतना गर्व करते हुए काम कर रही है। विरासत पर गर्व का ये संकल्प आज अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, वंचित वर्ग और सर्व समाज के गौरव का प्रतीक बन रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, मेरी सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की है। अब अगले वर्ष भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती को पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाएगा। राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा, देश रानी दुर्गावती की 500वीं जयंती की भी व्यापक स्तर पर मना रहा है। पिछले महीने की ही देश ने रानी अहिल्याबाई होलकर की 300वीं जयंती का साल भर में चलने वाला महोत्सव भी शुरू किया है। इससे पहले सरकार गुरु नानक देव का जी का 550वां जन्म और गुरु गोविंद सिंह का 350वां प्रकाश पर्व भी धूमधाम से मना चुकी है। एक भारत श्रेष्ठ भारत के भाव से काशी तमिल संगम संगमम, सौराष्ट्र तमिल संगमम जैसे उत्सवों की परिपाटी भी मेरी सरकार, राष्ट्रपति महोदय ने कहा, मेरी सरकार ने शुरू की है। इन आयोजनों से हमारी नई पीढ़ियों को राष्ट्र निर्माण की प्रेरणा मिलती है और राष्ट्र पर गर्व का भाव और मजबूत होता है। डिजिटल पेमेंट्स को लेकर भारत को गर्व होना चाहिए। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, हमारी सफलताएं हमारी साझी धरोहर है, इसलिए उन्हें अपनाने में संकोच नहीं, स्वाभिमान होना चाहिए। आज अनेक सेक्टर में भारत बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। ये उपलब्धियां हमें हमारी प्रगति और सफलताओं पर गर्व करने के अपार अवसर देती है। जब भारत डिजिटल पेमेंट्स के मामले में दुनिया में अच्छा प्रदर्शन करता है तो हमें गर्व होना चाहिए। जब भारत के वैज्ञानिक चंद्रयान को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलता से उतारते हैं तो हमें गर्व होना चाहिए। जब भारत दुनिया की सबसे तेज बढ़ती इकोनॉमी बनता है तो हमें गर्व होना चाहिए। जब भारत इतना बड़ा चुनाव अभियान बिना बड़ी हिंसा अराजकता के साथ पूरा कराए तो हमें गर्व होना चाहिए। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, आज पूरा विश्व हमें मदर ऑफ डेमोक्रेसी के रूप में सम्मान देता है। भारत के लोगों ने हमेशा लोकतंत्र के प्रति अपना पूर्ण विश्वास प्रकट किया है। चुनाव से जुड़ी संस्थाओं पर पूरा भरोसा जताया है। स्वस्थ लोकतंत्र को बनाए रखने के लिए हमें इस विश्वास को सहेज कर रखना है, इसकी रक्षा करनी है।
हमें याद रखना होगा, लोकतांत्रिक संस्थाओं और चुनावी प्रक्रिया पर लोगों के विश्वास को चोट पहुंचाना उसी डाल को काटने जैसा है जिस डाल पर हम सब बैठे हैं। हमारे लोकतंत्र की विश्वसनीयता को ठेस पहुँचाने की हर कोशिश की सामूहिक आलोचना होनी चाहिए। राष्ट्रपति महोदय ने कहा, हम सभी को वो दौर याद है जब बैलेट पेपर छीन लिया जाता था, लूट लिया जाता था। मतदान प्रक्रिया को सुरक्षित बनाने के लिए ईवीएम ईवीएम को अपनाने का फैसला किया गया था। पिछले कई दशकों में ईवीएम ने सुप्रीम कोर्ट से लेकर जनता की अदालत तक हर कसौटी को पार किया है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, लोकतंत्र को कम कमरोज करने की, कमज़ोर करने की जो साजिश रची जा रही है, मैं आप सभी सदस्यों से अपनी कुछ और चिंताएँ भी साझा करना चाहती हूँ। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मैं चाहूँगी आप इन विषयों पर चिंतन मनन करेंगे, इन विषयों पर ठोस और सकारात्मक परिणाम देश को दें। आज की संचार क्रांति के युग में विघटनकारी ताकतें लोकतंत्र को कमज़ोर करने और समाज में दरारें डालने की साजिशें रच रही हैं। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, ये ताकतें देश के भीतर भी हैं और देश के बाहर भी हैं, संचालित हो रही हैं। इनके द्वारा अफवाह फैलाने का, जनता को भ्रम में डालने का जो मिस इन्फॉर्मेशन का सहारा लिया जा रहा है, इस स्थिति को ऐसे ही बेरोक टोक नहीं चलने दिया जाएगा। आज के समय में टेक्नोलॉजी हर दिन और उन्नत हो रही है। ऐसे में मानवता के जो उपयोग बहुत घातक हैं। भारत ने विश्व मंच पर भी इन चिंताओं को प्रकट किया और एक ग्लोबल फ्रेमवर्क की वकालत की है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, हम सभी का दायित्व है कि इस प्रवृत्ति को रोकें, इस चुनौती से निपटने के लिए नए रास्ते खोजें। भारत को देखने का जो विश्व का नज़रिया बदल चुका है, राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, 21वीं सदी के इस तीसरे दशक में आज ग्लोबल ऑर्डर एक नई शक्ल ले रहा है। मेरी सरकार के प्रयासों से आज भारत विश्व बंधु के रूप में दुनिया को नया भरोसा दे रहा है। मानव केंद्रित अप्रोच रखने की वजह से भारत आज किसी भी संकट के समय फ़र्स्ट रिस्पॉन्डर और ग्लोबल साउथ की बुलंद आवाज़ बना है। कोरोना का महासंकट हो, चाहे भूकंप जैसी कोई त्रासदी हो या फिर युद्ध की स्थितियाँ हो, भारत मानवता को बचाने में हमेशा आगे रहा है। भारत को देखने का, भारत का देखने का विश्व का जो नज़रिया कैसे बदला, ये इटली में हुई जी सेवन समिट में हम सभी को ने ये अनुभव किया।
राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, भारत ने अपनी जो जी ट्वेंटी अध्यक्षता के दौरान भी विश्व को अनेक मुद्दों पर एकजुट किया। भारत की अध्यक्षता के दौरान ही अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बनाया गया। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, इससे अफ्रीका महाद्वीप के साथ साथ पूरे ग्लोबल साउथ का भरोसा मज़बूत हुआ है। Night boat borrowed first policy of चलते हुए भारत के ने जो पड़ोसी देशों के साथ अपने रिश्तों को मज़बूत किया है, सात पड़ोसी देशों के नेताओं का 9 जून को केंद्रीय मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेना मेरी राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार की इस प्राथमिकता को दर्शाता है। <coughs> भारत सबका साथ, सबका विकास की भावना के साथ इंडो पैसिफिक क्षेत्र के देशों के साथ भी सहयोग आगे बढ़ा रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, पूर्वी एशिया हो या फिर मिडिल ईस्ट और यूरोप, मेरी सरकार, राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार कनेक्टिविटी पर बहुत बल दे रही है। भारत के विजन में ही India Middle East Europe economic corridor को आकार देना शुरू किया है। ये कॉरिडोर 21वीं सदी के सबसे बड़े गेम चेंजर में से एक सिद्ध होगा। राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा 1975 को लागू हुआ आपातकाल संविधान पर सीधे हमले का सबसे बड़ा और काला अध्याय था। आने वाले कुछ महीनों में भारत एक गणतंत्र के रूप में पचहत्तर वर्ष पूरे करने जा रहा है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, भारत का संविधान बीते दशकों में हर चुनौती, हर कसौटी पर खरा उतरा है। जब संविधान बन रहा था, तब भी दुनिया में ऐसी ताकतें थी जो भारत के असफल होने की कामना कर रही थी। देश में संविधान लागू होने के बाद भी संविधान पर अनेक बार हमले हुए। आज 27 जून 25 जून, आज 27 जून है 25 जून 1975 को लागू हुआ। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, आपातकाल संविधान पर सीधे हमले का सबसे बड़ा और काला अध्याय था, तब पूरे देश में हाहाकार मच गया था। राष्ट्रपति महोदया ने कहा, लेकिन ऐसी असंवैधानिक ताकतों पर देश ने विजय प्राप्त करके दिखाया है, क्योंकि भारत के मूल में जो गणतंत्र की परंपराएँ रही हैं। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, मेरी सरकार ही भारत के संविधान को सिर्फ़ <coughs> राजकाज का माध्यम भर नहीं मानती, बल्कि हमारा संविधान उन जन चेतनाओं का हिस्सा हो, इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं। इसी ध्येय के साथ राष्ट्रपति महोदया ने कहा, मेरी सरकार 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाना शुरू किया है। अब भारत उस भूभाग हमारे, के उस भूभाग हमारे जम्मू कश्मीर में भी संविधान पूरी तरह लागू हो गया है, जहाँ आर्टिकल 370 की वजह से स्थितियाँ कुछ और ही थी पहले। राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि, आगे कहा कि हम विकसित भारत के लिए गति प्राप्त कर चुके हैं। राष्ट्र की उपलब्धियों का जो निर्धारण इस बात से होता है कि हम अपने दायित्वों का निर्वहन कितनी निष्ठा से कर रहे हैं। अठारहवीं लोकसभा में कई नए सदस्य पहली बार संसदीय प्रणाली का हिस्सा बने हैं। पुराने सदस्य भी नए उत्साह के साथ आए हैं। आप सभी जानते हैं कि आज का समय हर प्रकार से भारत के लिए बहुत अनुकूल है। आने वाले वर्षों में भारत की सरकार और संसद क्या निर्णय लेती है, क्या नीतियाँ बनाती है, इस पर पूरे विश्व की नज़र है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, इस अनुकूल समय का अधिक से अधिक लाभ देश को मिले, ये दायित्व सरकार के साथ साथ संसद के हर सदस्य का भी है। और पिछले दस वर्षों में जो रिफॉर्म हुए हैं, जो नया आत्मविश्वास देश में आया है, उससे हम विकसित भारत बनाने के नई गति के लिए जो नई गति प्राप्त कर चुके हैं। और राष्ट्रपति महोदय ने आगे कहा, हम सभी को ये हमेशा ध्यान रखना है कि विकसित भारत का निर्माण देश के हर नागरिक की आकांक्षा का, आकांक्षा है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, संकल्प है, इस संकल्प को की सिद्धि में अवरोध पैदा न हो, ये हम सभी का दायित्व है। नीतियों का विरोध और संसदीय कामकाज का विरोध दो भिन्न बातें हैं। जब संसद सुचारू रूप से चलती है, जब यहाँ स्वस्थ चर्चा परिचर्चा होती है, तब दूरगामी निर्णय होते हैं। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, तब लोगों का विश्वास सिर्फ़ सरकार नहीं, पूरी व्यवस्था पर बनता है। इसलिए मुझे विश्वास है कि, भरोसा है कि संसद के पल पल पर का सदुपयोग होगा, जनहित को प्राथमिकता मिलेगी। दो में आज़ादी की शताब्दी का उत्सव विकसित भारत के रूप में मनाएँगे और हमारे वेदों में, हमारे ऋषियों ने हमें जो समानो मंत्र समिति समानी की प्रेरणा दी है, हम एक समान विचार और लक्ष्य लेकर एक साथ काम करें, यही इस संसद की मूल भावना है। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, इसलिए जब भारत तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनेगा तो देश की इस सफलता में आपकी भी सहभागिता होगी। हम जब दो में आज़ादी की शताब्दी का उत्सव विकसित भारत के रूप में मनाएँगे तो इस पीढ़ी को भी श्रेय मिलेगा। राष्ट्रपति महोदया ने आगे कहा, आज हमारे युवाओं में जो सामर्थ्य है, आज हमारे संकल्पों में जो निष्ठा है, हमारी जो असंभव सी लगने वाली उपलब्धियाँ हैं, ये सब इस बात का प्रमाण है कि आने वाला और आने वाला जो दौर, भारत का दौर है, ये सभी भारत की सदी है और इसका प्रभाव आने वाले एक हज़ार वर्षों तक रहेगा। आइए हम सब मिलकर पूर्ण कर्तव्य निष्ठा के साथ राष्ट्रीय संकल्पों की सिद्धि में जुड़ जाएँ, विकसित भारत बनाएँ। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो ये था हमारे देश की जो राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति श्रीमती dropati murmu,ji का भाषण, जो कि उन्होंने 27 जून 2024 को joint session को संबोधित किया था। उन्होंने दो मतलब लोकसभा राज्यसभा को उन्होंने संबोधित किया था। तो इसे आशा है आपने सुना होगा और इसे वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि लोगों को देश की में होने वाली जो शीर्ष पदों पर बैठे हुए लोगों की जो, जो आवाज़ है उन तक पहुंचे और उनकी बात है आ, वो प्रत्येक देश के देशवासी तक पहुंचे। ये इसी मकसद से मैंने जो है ये वीडियो बनाया है, इसको मैंने रिकॉर्ड करके। आशा है आप अधिक से अधिक लोगों तक इसे फैलाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद।